सरकारी स्कूलों की हालत बहुत खराब हुआ करती थी हमने सरकारी स्कूलों को बहुत शांदार बनाया अब बहुत सारे लोग अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल से निकाल के सरकारी स्कूलों में भर्ती करा रहे हैं तो बारवी क्लास तक की शिक्षा फ्री है बारवी के बाद जब बच्चा कॉलिज में जाता है तो कॉलिज में पढ़ने के लिए उनको सरकार 10 लाख रुपए तक का लोन देती है तो एक तरह से बारवी के बाद भी बच्चे को अपने माबाब से पैसे लेने के लिए बच्चा अपने माबाब की आर्थिक स्थिती के उपर उसको निर्भर नहीं करना पड़ता वो अपने पैरों पे खड़ा हो सकता है लेकिन आज competition का जमाना है competition के जमाने में बारवी के बाद बच्चे को अच्छे medical college में, engineering college में या और सारे कई professional courses में admission लेने के लिए coaching करनी पड़ती है जो बच्चे गरीब परिवार में पैदा होते हैं वो बच्चे उन में भी बहुत बच्चे intelligent होते हैं लेकिन आज competition इतना ज़्यादा होता है कि वो बच्चे अच्छी coaching के अभाव में उन बच्चों से पिछड़ जाते हैं जो बच्चे आर्थिक स्थिती से में मजबूत परिवारों में पैदा होते हैं और जिनको अच्छी coaching मिल जाती है उसी तरह से graduation के बाद जब नौकरी के टाइम आता है civil services exam देने होते हैं railway के exam देने होते हैं SSC के exam देने होते हैं उसमें भी बच्चे पिछड़ जाते हैं जिनको अच्छी coaching नहीं मिल पाती गरीबी के कारण वो बच्चे पिछड़ जाते हैं हम नहीं चाहते कि कोई भी बच्चे अपनी गरीबी के कारण किसी भी competition में पीछे रह जाए ऐसे सभी बच्चों का खयाल रखने के लिए हमने एक साल पहले जै भी मुख्यमंत्री योजना निकाली थी अभी तक जो योजना चल रही थी जै भी मुख्यमंत्री योजना प्रतीभाविकास योजना ये योजना केवल SC कैटेगरी के students के लिए थी और इस योजना में 40,000 रुपे मैक्सिमम आर्थिक सहायता दी जाती थी कोचिंग के लिए ये पिछले एक साल से चल रही है इस योजना के इंप्लिमेंटेशन के दौरान अब देखा गया एक तो ये देखा गया कि 40,000 रुपे कम पढ़ रहे हैं बच्चों को अच्छे कोचिंग इंसिट्टिूट्स के अंदर 40,000 रुपे कम पढ़ते हैं और दूसरा ये देखा गया कि ऐसी कैटिगरी के अलावा बहुत सारे गरीब बच्चे हैं जो इसका बेनिफिट नहीं उठा पा रहे तो अभी अभी कैबिनेट की मीटिंग हुई है जिसमें ये निरने लिया गया है कि अब ये राशी 40,000 से बढ़ा की एक लाख कर दी गई है कि अब अगर कोई बच्चा इसमें लेना चाहेगा तो अलग-अलग कैटिगरी है जो मैं भी बताऊंगा आपको और कि इस एक्जाम में इतने पैसे दिये जाएंगे इस एक्जाम के लिए इतने कोचिंग के लिए इतने पैसे दिये जाएंगे लेकिन इसके साथ साथ अब ये योजना सब के लिए लागव होगी SC स्टूडेंट्स के लिए भी लागव होगी OBC के लिए भी लागू होगी और आर्थिक दृष्टी से कमजोर जनरल कैटेगरी के बच्चों के उपर भी ये योजना लागू होगी तो तीनों कैटेगरी के गरीब बच्चों के उपर ये योजना लागू होगी तो जैसे civil services exams हैं पहले हमने पास किया था कि केवल पांच महीने की coaching दी जाएगी और 40,000 रुपए लेकिन ये देखने में आया कि पांच महीने की coaching से उनका काम नहीं चलता अब इसको कर दिया गया है कि 12 महीने की coaching होगी और एक लाख रुपए दिये जाएंगे इसके अलावा civil services में ही optional subjects के लिए 4 महीने की coaching और 40,000 रुपए जुडिशल services exam के लिए 12 महीने की coaching और एक लाख रुपए professional courses में admission लेने के लिए engineering, medical, nda, cds इन में 11 महीने की coaching और एक लाख रुपए MBA, CLAT वगरा के professional courses के entrance exam के लिए 6 महीने की coaching और 50,000 रुपए ग्रुप A और ग्रुप B के exams के लिए other than civil services छे महीने की coaching और 50,000 रुपए आदर ग्रुप A and B exams conducted by state public service commissions, SSC, officers grade exams, etc. पांच महीने की coaching 30,000 रुपए ग्रुप C की post के लिए 4 महीने की coaching 25,000 रुपए और interview की coaching के लिए 10,000 रुपए इसने एक पैनल बना दिया गया coaching institute का जिनके साथ सरकार ने agreement किया है उन coaching institute से सरकार को काफी सस्ते rates offer की है तो इन coaching institute में अगर किसी बच्चे का admission होता है तो सीधे coaching institute को सरकार पैसा दे देगी इसके अलावा अगर कुछ institute's ऐसे हैं काफी प्रीमेम institute's जो सामने नहीं आए उन्होंने agreement नहीं किया उदर अगर किसी बच्चे का admission होता है तो इस limit तक हम सीधे बच्चे को वो सहायता मोहिया करा देंगे और इसमें एक कंडिशन है कि बच्चा दिल्ली का होना चाहिए तो उसने दस्वी और बार्वी क्लास दिल्ली से पास की होने चाहिए तब ही वो eligible होगा और उसकी family income should be less than eight lakh rupees so यह मोटे-मोटे तोर पे है पिछले साल जो हमारा experience रहा है total total कितने students ही नो जाओ पांच जार नौसी क्या इक सट पांच जार नौसी क्या पांच जार नौसी एक सट स्टूडेंट्स ने पिछले बार इसको अवेल किया था जिसमें से 3280 बच्चों ने चार अजार नौसी के लिया था 944 बच्चों ने UPSC के लिया था और 739 बच्चों ने professional courses में admission देने के लिया था जैसा आप लोग जानते हो अपनोंगों ने अभी देखा भी में एक विजय है जो बहुत गरीब बच्चा है उसका इटी में हो गया शशी एक बहुत गरीब बच्ची है उसका नीट में हो गया तो अभी तक के जो एक्सपीरियंस से वह बहुत ही एंकरेजिंग है और यह दिखाते हैं कि अगर हम अपने गरीब बच्चों को थोड़ी सी मदद कर दें उनको कोचिंग देने में तो हमारे गरीबों के बच्चे जो है वह बहुत शांदार तरीके से निखर करके आ सकते हैं और अपने माबाप की गरीबी दूर कर सकते हैं और देश का विकास कर सकते हैं तो मैं समझता हूं कि यह जैभीम मुख्यमंत्री योजना जो है यह एक बहुत ही महत्वपून योजना है और मुझे खुशी है कि यह बाबा सा बंबेट कर के नाम पर यह यह क्योंकि वाबा सा बंबेट कर का सपना ही था कि अच्छी शिक्षा दी जाएगी अगर बच्चों को तो एक पीड़ी के अंदर इस देश से गरीबी और पिछड़ा पंदूर किया जा सकता है इसमें हम पैसे की कमी नहीं होने रहेंगे जब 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 पढ़ेगी ऐलोकेशन बढ़ा दी जाएगी इसमें अलीजिबल है इसमें अलीजिबल है तो पैनल में कोटी नहीं दाएगे वो बच्चे को मिल जाएगा पर कोई ऐसा कर वो आठ लाख हो गया ना क्रीमी हो गया सारा उसमा इस तरह से केंदर सरकार ने भी इसमें आठ लाख वो की है जो एक नॉमिकली वीकर सेक्शन का उस लिमिट को हमने भी लिया हमने उनको देखके किया मैं आपको बताओं यह इसकी इन दिल्ली सरकार की है इसकी इसकी इन अभी पूरे भारत में नहीं है तो बारत में एकनोमिक लिमिट जो है उनको तो कॉसल विल फेर दिपार्टमेंट इस एस इसे डिवार्टमेंट वह हैं तैंक यू थार्डि के नई नहीं हम लागू किये गाया है तिया बिल्ली सरकार को इसा प्लान बना लिए तुछ रिलाक्स्ट्शन दिया जाएं जैसे कई स्टेट्स यह कह रहे हैं कि हम इसको लागू नहीं करेंगे हमारी समझ अभी तक कि यह है जो डिपार्टमेंट के ऑफिसज ने बताया है कि स्टेट गौश्मेंट के ऊपर है यह नहीं है केंद्र सरकार ने इसको लागू कर दिया है पूर रजेशन बाकी स्टेट्स कैसे कह रहे हैं कि हम इसको लागू नहीं करेंगे हमारी समझ से स्टेट्स के पास यह डिस्क्रिशन नहीं है केंदर ने पूरे देश में लागू कर लिया मुझे लगता है यह बहुत सीरियस मामला है कि जब बिल्डिंग गिर जाती है तो उसके बाद हम लोग उसके उपर तरह तरह की वो करते हैं लेकिन जिन अफसरों के दोरान यह बिल्डिंग बनी और जिनकी जिम्मेदारी थी उस वक्त यह देखने की कि यह बिल्डिंग नहीं बननी चाहिए उन अफसरों के उपर सक्त कारवाई होनी चाहिए मैं इस पर इंक्वाइरी और कराऊंगा और जो भी उस वक्त तैनात करमचारी थे उनके खिलाफ सक्त कारवाई करेंगे जब से कानून लागू हुआ है वोटर वाइकल वाला इसके मिड़नाइट से इतने पीसी हुए है इतने पुलिशन कंट्रोल वाले से सर्वाट डाउन पड़े है अच्छे आओ बहुत प्रॉलम हो रही है कि लोग दो दो बंटे सी तीन गंटे से तर वहां पर प्रॉड़क जाए मैं बी चेक कराता हूँ